अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bade ki nihari की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम ऑथेंटिक तरीके से, बहुत ही लजीज डिलीशियस बनकर तैयार होगी। और आज हम बनाने वाले हैं बाज़ार वाले nihari मसाले के साथ। आपने मेरे घर के मसाले के साथ nihari तो बहुत सारी देखी होंगी, बट आज हम बाज़ार वाले मसाले के साथ बनाने जा रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस रेसिपी को कैसे बनाया। रेसिपी पसंद आए प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो सबसे पहले हमें इसके लिए चाहिए होगा एक केजी यहाँ पर हमने बॉन्ग का गोश्त ले लिया है बड़े का। ये देखिए इस तरह से हमने थोड़े छोटे पीस लिए, आप चाहें बड़े पीसेस भी ले सकते हैं। तो इसको अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर हमें लेने हैं प्याज। तो हमने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, जिसको बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। इनको करना है हमें गोल्डन फ्राई। तो हमने यहाँ पर एक बेसिन ले लिया है जिसमें आप बना रहे हो वो चीज़ ले लें, वो बर्तन ले लें। अगर आपके पास कॉपर का है तो बहुत ही अच्छी बात है। इसमें हम एक कप ऑयल ले लेंगे, 150 ग्राम ले लीजिएगा। तो एक कप ऑयल ले लिया है। ऑयल को हमें एकदम अच्छा गर्म कर लेना है, तेज़ हीट करना है, क्योंकि हमें प्याज़ों को गोल्डन फ्राई कर लिए हैं। अब इसमें प्याज ऐड कर देंगे और इनको कर लेना है हमें गोल्डन फ्राई। तो ये देखिए यहाँ पर इस तरह से हम हाई फ्लेम पर प्याज़ों को गोल्डन फ्राई कर लिया है। अब इनको इसी पॉइंट पर हम निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा मत कीजिएगा, वरना ये निकालने के बाद भी अपनी हीट में पकती हैं तो और ज़्यादा डार्क हो जाती हैं। तो यहाँ पर हम इनको निकाल लेंगे और फैलाकर ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर शान दिल्ली nihari मसाले का यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आप दिल्ली से हैं तो आपको दिल्ली में इजीली अवेलेबल हो जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। अगर और कहीं के हैं तो कोई भी nihari मसाला बाज़ार का ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर ले लिया है। तो ये देखिए अब हम ऑयल में गोश्त ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर जो पैकेट दिखाया था मैंने nihari मसाले का, वो डेढ़ किलो nihari का है। तो ये देखिए हमने यहाँ पर गोश्त ऐड कर दिया है। अब अच्छे से इसको हमें भून लेना है पाँच मिनट के लिए ऑयल के साथ। हाई फ्लेम पर भूनिएगा, इससे इसकी जो स्मेल है वो निकल जाएगी। तो ये देखिए हमने गोश्त को भून लिया है, पाँच मिनट अच्छे से भूना है। और अब इसमें ऐड करेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं थ्री टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में ही रखिएगा। तो यहाँ पर हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। अब इसको डालकर भी हमें अच्छे से दस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेना है। ये जितने टाइम तक ये भुन जाए उतना टाइम तक आप भून लीजिएगा।
अगर आपको हमारी बड़े के कौरमे की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है। तो ये देखिए हमने अच्छे से गोश्त को भून लिया है 10 मिनट हाई फ्लेम पर, ताकि अदरक लहसुन की जो स्मेल है वो निकल जाए। अब इसमें ऐड करना है हमें nihari मसाला। तो यहाँ पर हमने 4 टेबल स्पून nihari मसाला लिया है, क्योंकि वो 1.5 किलो nihari मसा, आ, मसाले का पैकेट था तो 2 टेबल स्पून हमने छोड़ दिया है। 6 टेबल स्पून था और 4 टेबल स्पून हमने यूज़ कर लिया है 1 Kg nihari के लिए। 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आप चाहें इसको स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे कलर अच्छा आएगा इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। अब इसमें ऐड करेंगे नमक 2 टीस्पून यहाँ पर मैं नमक ऐड करूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही करिएगा, जितना आप पसंद करते हो। तो मैंने 1 टीस्पून और ऐड कर दिया, 3 टीस्पून हो गया है। अब अच्छे से इनको हमें भून लेना है, 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अगर आपको हमारी बड़े की बिरयानी की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, एकदम देग स्टाइल में बहुत ही डिलीशियस बनी थी, तो आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो ये देखिए हमने अच्छे से मसालों को भून लिया है। अब इसको गलने के लिए हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने 5 ग्लास पानी लिया है। 5 ग्लास आपको पानी ऐड करना है क्योंकि हमें nihari को दम में पकाना है, हम प्रेशर कुकर में नहीं बना रहे हैं। अगर आपको हमारी प्रेशर कुकर वाली nihari की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए हमने 5 ग्लास पानी ऐड कर लिया है। आप गिलास से मेजरिंग करके नाप कर डाल सकते हैं, परफेक्ट मेजरमेंट है। अब इसको हमें दम के लिए कवर करना है। तो यहाँ पर मैं एल्यूमिनियम फॉइल का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें आटे का यूज़ भी कर सकते हैं, बट उससे वेस्टेज होता है आटे का, तो इसलिए मैं यहाँ पर एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर दिया है। अब इसको 5 मिनट हाई फ्लेम पर उबालेंगे। उसके बाद फ्लेम आपको स्लो कर देना है, 3 घंटे के लिए छोड़ देना है पकने के लिए। प्रॉपर 3 घंटे चाहिए होते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्याज भी ठंडे हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर एक मिक्सी जार लेंगे, आप चाहें हाथों से भी क्रश कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर मिक्सी जार में थोड़ा सा इसको इस घुमा लूँगी। तो ये देखिए हमने इसको इस तरह से थोड़ा सा पीस लिया है, तो एकदम बारीक हो गए हैं। अब यहाँ पर हम nihari चेक करते हैं। तो यहाँ 3 घंटे हो चुके थे। आप टाइमर लगा कर रख दीजिए, उसके बाद आप 3 घंटे बाद खोलिए, आपकी nihari बनकर रेडी हो जाएगी, गोश्त भी अच्छे से गल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत अच्छे से nihari यहाँ पर गल चुकी थी, ये देखिए। तो अब इसी पॉइंट पर हम इसमें ऐड करेंगे जो फ्राई किए हुए प्याज थे, जो हमने क्रश कर कर रखे हुए थे, वो ऐड कर देंगे। और 5 मिनट हम इसको स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, यानी थोड़ा सा भून लेंगे।
तो ये देखिए हमने यहाँ पर पाँच मिनट पका लिया था। अब इसमें जो सरफेस पर ऑयल है वो निकाल लेंगे, मतलब इसका जो तीरा है रोगन उसको हमें निकाल लेना है, क्योंकि बाद में हम इसमें मैदा या जो भी आप इसमें डालना चाहते हैं वो ऐड करेंगे तो इससे इसका ये रोगन उड़ जाता है। तो हमने ये देखिए एक बोल में निकाल लिया है, सभी रोगन निकाल लिया है इसमें से। अब इसमें ऐड करेंगे हम यहाँ पर कॉर्नफ्लावर का यूज़ कर रही हूँ मैं, यहाँ पर टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर लिया है। आप चाहें बेसन भी ले सकते हैं रोस्ट कर कर या फिर भुने चने का आटा। तो यहाँ पर हाफ कप पानी ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इस तरह से आपको स्लरी मिल जाएगी। ये देखिए ये nihari को थिक करने में मदद करती है। तो यहाँ पर हम nihari में ऐड करेंगे। ये देखिए nihari यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी सी थिक है, तो मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी ले लिया है। एकदम गर्म पानी लेना है आपको, ठंडा पानी नहीं लेना है। गर्म पानी ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पर। अगर आप ठंडा पानी यूज़ करेंगे तो nihari का जो टेक्सचर है वो ख़राब हो जाएगा और टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो एकदम खौलता हुआ गर्म पानी लें आप। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से ये उबल चुकी थी, पाँच मिनट उबाल लिया था पानी डालकर। अब इसमें हम स्लरी ऐड करेंगे जो हमने बनाकर रखी हुई थी। तो हम हमने हाई फ्लेम किया हुआ है और थोड़ा थोड़ा हम ऐड करते जाएंगे, एक साथ नहीं ऐड करेंगे, एक साथ करेंगे तो लम्स बन जाएंगे। थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर सभी स्लरी यानी पूरी की पूरी इसमें ऐड कर ली है, अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसको दम पर छोड़ेंगे। तो हम यहाँ पर एल्यूमिनियम फॉइल से एक बार फिर से कवर कर देंगे और ढक्कन से इसको लिड से कवर कर देंगे और पाँच दस मिनट के लिए आप स्लो फ्लेम पर छोड़ दीजिएगा। इससे सभी फ्लेवर इसमें अच्छे से एब्सॉर्ब हो जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर दस मिनट हो चुके थे, फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और nihari हमारे यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है। ये देखिए सर्व करने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं nihari का टेक्सचर देखिए, अभी ये ठंडी होकर और थिक हो जाएगी। तो आप इसी तरह रखिएगा। अब यहाँ पर गार्निशिंग के लिए चाहिए हमें लेमन चाहिए और अदरक चाहिए, लच्छे में कटे हुए हरी मिर्च, हरे धनिया, क्योंकि इसके बिना तो nihari अधूरी है। तो यहाँ पर हम सर्व करते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही डिलीशियस ये nihari बनी थी। और उसके ऊपर से हम यहाँ पर रोगन ऐड करेंगे जो हमने निकाल कर रखा हुआ था। थोड़ा सा गार्निश करेंगे हम हरे धनिया, हरी मिर्ची और अदरक के लच्छे और नींबू के साथ। तो नींबू के साथ आप इसको सर्व कीजिएगा, इससे बहुत ही टेस्टी लगती है और ऑथेंटिक तरीके से इसी तरह इसको सर्व किया जाता है। आप चाहें इसमें तड़का भी दे सकते हैं देसी घी का या फिर बटर का। तो यहाँ पर देखिए गोश्त भी बहुत अच्छे से गल चुका था, आप देख सकते हैं। अगर आपको तड़का की वाली nihari चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, जो हमने तड़का देकर बनाई थी, तो आप देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो
प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।